हेलो गाइस, आप देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूं आपके साथ कृतिका। tunisha sharma का जो केस है वो पूरी तरीके से अब पेचीदा होता जा रहा है, जहां अब तक Tunisha की मां सबके सामने आकर sheezan के परिवार पर और sheezan पर कई गंभीर आरोप लगा रही थी, वही आज sheezan का परिवार भी पहली बार सामने आया है। और इसी बीच जब falak naaz से मीडिया लगातार सवाल कर रही थी तो मीडिया Falak से पूछ रही थी क्या ब्रेकअप हुआ है या ब्रेकअप नहीं हुआ, तो ऐसे में Falak बोल देती है ब्रेकअप नहीं हुआ। जी हाँ, Falak ने बोला ब्रेकअप नहीं हुआ। और ये बात, ये जो, अ, Falak का जो ये स्टेटमेंट है ये अब उन पर भारी पड़ने वाला है, क्योंकि जो sheezan है उन्होंने ये कबूल किया था कि उनका और Tunisha का ब्रेकअप हुआ था, पर अब ऐसे में sheezan की बहन ने आखिरकार ये क्यों कहा कि ब्रेकअप नहीं हुआ, ये सवाल कई सारे खड़े कर रहा है Falak का सिर्फ एकमात्र ये छोटा सा जवाब। आप लोगों को क्या लगता है, क्या वाकई में कुछ छुपाने की कोशिश की जा रही है? वही इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो sheezan की मां है वो Tunisha की मां पर कई गंभीर आरोप लगाती नजर आई हैं और कहीं ना कहीं जो sheezan की मां है उन्होंने Tunisha की मां पर यह एलिगेशन लगाया है कि Tunisha की मां मेरे बेटे को फंसा रही हैं, मेरे बेटे को मौत को गले लगाने के लिए उकसा रही हैं, वो अपनी बेटी खो चुकी हैं और अब वो चाहती है कि मेरा बेटा भी वही कदम उठा ले। इतना ही नहीं, जो sheezan का वकील है उनका कहना है कि उन्होंने sheezan के लिए एक काउंसलर और सिक्योरिटी की मांग की है, क्योंकि जो sheezan है वो बहुत ज्यादा मेंटल प्रेशर से गुजर रहे हैं, ऐसे में कहीं वो कुछ गलत कदम ना उठा बैठे। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Gossip Town.